तो आज हमारा चैप्टर रहेगा राजस्थान के प्रमुख दुर्ग। दुर्ग जिनको हम किला भी कहते हैं और गढ़ भी कहते हैं। तो इन दुर्गों का निर्माण जो है वो क्यों करवाया जाता है? तो इनका निर्माण जो है अभी से नहीं बल्कि प्राचीन काल से ये परंपरा चली आ रही है कि जो राजा महाराजा होते थे वो क्या करते थे, अपने राज्य की सुरक्षा के लिए दुर्गों का निर्माण करवाते थे, ठीक है। और उस दुर्ग को भी चारों तरफ से सुरक्षित इस तरीके से किया जाता था कि बाहर से कोई भी दुश्मन आकर इस पर आसानी से आक्रमण ना कर सके और प्रजा को हानि ना पहुँचा सके। तो इस प्रकार से दुर्ग जो है वो बनाए जाते थे। तो राजस्थान में कई प्रकार के दुर्ग जो है वो आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि जल दुर्ग मिलेगा जो कि है गागरोन दुर्ग, जिसके चारों ओर जो है पानी भरा हुआ है। और दूसरे तरीके के दुर्ग होते हैं जो कि पर्वत दुर्ग कहलाते हैं, जो कि ऊँचे पर्वतों पर स्थित हैं, जैसे कि चित्तौड़गढ़, ठीक है। चित्तौड़गढ़ जो है वह ऊंचाई पर बना हुआ है। और उसके बाद जो दुर्ग आते हैं जैसे कि पारिख दुर्ग हो गया, यानी कि जो दुर्ग है उसके चारों तरफ खाई हो, तो ऐसे दुर्गों को हम कहेंगे पारिख दुर्ग। जैसे कि भरतपुर का जो दुर्ग है, बीकानेर का जो जूनागढ़ है, तो वह दुर्ग कैसा है, पारिख दुर्ग में आता है क्योंकि उसके चारों तरफ खाई बनी हुई है। तो इसी तरीके से कई प्रकार के दुर्ग जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए इनको हम नोट्स के माध्यम से पढ़ते हैं। तो राजस्थान के ऐसे छह प्रमुख दुर्ग जिनको यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया 2013 में, तो उन दुर्गों के नाम जो है वो आपको याद रखने हैं। आमेर दुर्ग, चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, गागरोन दुर्ग, जैसलमेर दुर्ग और रणथंभौर दुर्ग। तो ये छह दुर्गों के नाम आपको बहुत अच्छे से याद रहने चाहिए। तो इसकी जो है एक ट्रिक है जो कि बहुत ज्यादा मशहूर है, आलू, चीकू और गाजर। तो ये तीनों शब्द आप याद रखिए, छह दुर्गों के नाम आपको याद हो जाएँगे। आलू से है आमेर दुर्ग, चीकू के ची से है चित्तौड़गढ़ और कू से है कुंभलगढ़ दुर्ग। गाजर में गा से देखिए गागरोन दुर्ग जो एक जल दुर्ग है, जा से जैसलमेर दुर्ग, और जैसलमेर दुर्ग जो है वो कैसा है, धानवन दुर्ग है, मरुभूमि में बना हुआ है। रा से है रणथंभौर दुर्ग, ठीक है। दो तीन बार बोलिएगा, आलू, चीकू, गाजर, कोई और सब्जी इसमें नहीं मिलानी है, आलू, चीकू, गाजर। तो ये छह दुर्ग याद हो जाएँगे जिन्हें यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया था।
तो सबसे पहले हैं गिरी दुर्ग। गिरी दुर्ग या जिन्हें पर्वत दुर्ग भी कहते हैं। तो ये ऐसे दुर्ग होते हैं जो कि किसी ऊँचे पर्वत पर स्थित होते हैं। तो राजस्थान में लगभग सभी दुर्ग जो हैं गिरी दुर्ग में ही आते हैं, क्योंकि ये ऊँची पहाड़ी पर बने हुए हैं, ऊँचे पर्वत पर स्थित हैं। सबसे पहला है जिसमें गिरी दुर्गों में सबसे ऊपर कौन सा आता है? चित्तौड़गढ़। ठीक है, चित्तौड़गढ़ जिसे कि दुर्गों का सिरमौर कहा जाता है। तो ये जो है सबसे प्राचीन और प्रमुख दुर्ग है, तो इसी वजह से इसे सभी दुर्गों का सिरमौर कहा जाता है। तो राजस्थान का गौरव कहलाता है चित्तौड़गढ़। अब देखिए चित्तौड़गढ़, गढ़ का अर्थ ही क्या होता है? किला। तो यहाँ दोबारा से किला नहीं लगाएँगे। कई लोग बोल देते हैं चित्तौड़गढ़ का किला, ऐसे नहीं, या तो बोलिए चित्तौड़ का किला या चित्तौड़गढ़। यह मेसा के पठार पर स्थित है और गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर। ठीक है, तो कहाँ पर स्थित है यह? यह मेसा के पठार पर स्थित है और यह किला जो है सब किलों का सिरमौर समझा जाता है। इसी वजह से कहते हैं इसके लिए कि गढ़ तो चित्तौड़ बाकी सब गढ़ैया, यानी ये इतना ज्यादा खूबसूरत है, इसके लिए ये लाइन जो है वो प्रचलित है कि गढ़ तो चित्तौड़ बाकी सब गढ़ैया। ठीक है, और यह किन नदियों के संगम पर है? गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर बना हुआ है। चित्तौड़गढ़ का निर्माण जो है वह वीर विनोद के अनुसार मौर्य राजा चित्रांग या चित्रांगद मौर्य ने यह किला बनवाकर अपने नाम पर इसका नाम चित्रकोट रखा। तो प्रारंभ में इसका नाम जो है वो चित्रकोट था, जिसे कि मौर्य राजा चित्रांगद मौर्य ने बनवाया था और बाद में इसका रूप परिवर्तित होकर चित्तौड़ हुआ। तो इसका निर्माण कराने वाले कौन है? मौर्य राजा चित्रांगद मौर्य या राजा चित्रांग। मेवाड़ के गोहिल राजवंश के संस्थापक बप्पा रावल, जिन्होंने 734 ईस्वी में गोहिल वंश की स्थापना की थी। ठीक है, याद आया होगा आपको, मैंने आपको बप्पा रावल के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ाया था जब मेवाड़ का इतिहास आपको पढ़ाया गया था। तो गोहिल वंश के वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं बप्पा रावल। ठीक है, और इन्होंने नागदा को अपनी राजधानी बनाया था, चित्तौड़ को नहीं बनाया था, नागदा को बनाया था। बप्पा रावल ने अंतिम मान मौर्य को हराकर चित्तौड़ पर अधिकार किया था। तो सबसे पहले राजा जो थे वो थे चित्रांगद मौर्य। उन्होंने ये किला बनवाया और अंतिम मान मौर्य जो थे इनको हराकर बप्पा रावल ने चित्तौड़ पर अधिकार किया था। उसके बाद यहाँ बप्पा रावल के बाद जो है शासक आलू रावल यानी अलहट आते हैं, रण सिंह आते हैं, शेम सिंह आते हैं, जैत्र सिंह आते हैं। तो जैत्र सिंह जो हैं वो क्या करते हैं, जब इल्तुतमिश आता है तो जैत्र सिंह की राजधानी जो होती है कौन सी, नागदा, उसको नष्ट कर देता है। तो जैत्र सिंह अपनी नई राजधानी चित्तौड़ को बनाता है। तो राजधानी जो है वह है चित्तौड़ ही रहती है मेवाड़ के तेज सिंह के समय, समर सिंह के समय, ठीक है। उसके बाद लास्ट में जब आते हैं मेवाड़ के रावल रतन सिंह, तो उसके समय में यानी 1303 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पर आक्रमण करता है। वह आठ महीने तक, लगभग आठ महीने तक यहाँ घेरा डालता है और यहाँ पर आक्रमण करता है, जिसमें रतन सिंह जो होते हैं वह भी मारे जाते हैं और गौरा और बादल जो होते हैं केसरिया करते हैं जो उनके सेनापति थे। इसके अलावा उनकी जो पत्नी थी रानी पद्मनी, उनके द्वारा क्या किया जाता है, जौहर किया जाता है। तो यहाँ पर चित्तौड़ का पहला शाखा देखने को मिलता है 1303 ईस्वी में और अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो जाता है चित्तौड़ पर और वहीं गुहिल वंश की समाप्ति हो जाती है। तो अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है, इस चित्तौड़ का नाम जो है बदल कर क्या रख देता है, खिजराबाद। ठीक है, चित्तौड़गढ़ का नाम बदलकर क्या रख देता है, खिजराबाद। तो देखिए चित्तौड़गढ़ है ही इतना सुंदर कि उसको पाने की इच्छा जो है वो सभी को रही थी। यहाँ पर तीन साके हुए चित्तौड़ में। एक तो हमने अभी देखा 1303 ईस्वी में रावल रतन सिंह के समय अलाउद्दीन खिलजी ने किया था, और दूसरा जो शाखा होता है वह 1535 ईस्वी में होता है, जब गुजरात के शासक बहादुर शाह यहाँ पर आक्रमण करता है। तो इस समय जो शासक थे वो थे राणा सांगा। ठीक है, तो उनकी जो राणा सांगा की जो पत्नी थी कर्मावती या कर्णावती भी कहते हैं जिनको, तो उन्होंने यहाँ पर जौहर किया था और जो बाघ सिंह था उसने केसरिया किया था। तो चित्तौड़ का दूसरा शाखा जो है 1535 ईस्वी में होता है। तो ये किले की विशेषताओं के बारे में ही है कि ये जो है इतना सुंदर, इतना खूबसूरत था कि इसको पाने की लालसा जो है वो दिल्ली के सुल्तान जो है उनको भी यहाँ खींचकर लेकर आई थी। ठीक है, और गुजरात के शासक जो हैं बहादुर शाह ने भी यहाँ पर अधिकार करने की कोशिश की थी। और तीसरा शाखा होता है पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में अकबर के समय में। तो इस समय जो यहाँ पर मेवाड़ के शासक रहे थे वो थे महाराणा प्रताप के जो पिता राणा उदय सिंह। तो राणा उदय सिंह के समय में अकबर यहाँ आता है और चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। ठीक है।
इसमें सात अवैध प्रवेश द्वार हैं। अवैध यानी कि जिनको भेदा न जा सके, जिसमें पहला जो है वह पाडन पोल है और अंतिम जो है वह रामपोल है, ठीक है। इसके अलावा चित्तौड़गढ़ में देखिए और क्या-क्या विशेषताएं हैं। यहाँ पर राणा कुंभा के द्वारा बनाया गया विजय स्तंभ है, जिसे कीर्ति स्तंभ भी कहते हैं, जैन कीर्ति स्तंभ भी है। कीर्ति स्तंभ अलग है और जैन कीर्ति स्तंभ अलग है। कीर्ति स्तंभ या विजय स्तंभ एक ही है, याद रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर जैन शब्द जो है लगा होगा तो आपको ये पता लग जाएगा कि जैन कीर्ति स्तंभ अलग है। तो ये जो तो ये जो जैन कीर्ति स्तंभ है, इसका निर्माण किसने करवाया था? जैन व्यापारी ने ही करवाया था, जीजा शाह बगेरवाल ने। यहाँ कुंभ स्वामी मंदिर है चित्तौड़गढ़ में, श्रृंगार चवरी मंदिर है, कालिका माता का मंदिर है, सोमदेव मंदिर, मीरा मंदिर, रानी पद्मिनी का महल है, गौरा बादल के महल हैं और सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट यहाँ पर है। तो ये सभी विशेषताएं किसकी हैं? चित्तौड़गढ़ की विशेषताएं हैं, ठीक है। और बहुत ही अच्छे तरीके से इसकी प्राचीर जो है वो बनी हुई है, चारों तरफ बहुत बड़े-बड़े यहाँ पर बुर्ज भी बने हुए हैं। और मैंने आपको बताया कि यहाँ पर सात अवैध जो हैं प्रवेश द्वार हैं जिनको भेदा नहीं जा सकता। और किले पर पहुँचने के लिए बहुत ही लंबा और टेढ़ा मेढ़ा जो है रास्ता बनाया गया है ताकि आसानी से चित्तौड़गढ़ को घेरा न जा सके। तो ये सभी विशेषताएं चित्तौड़गढ़ की थी, तो इसको आप बहुत अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट जो गढ़ है, किला है, वह है कुंभलगढ़। तो कुंभलगढ़ कहाँ पर है? राजसमंद जिले में। और इसका निर्माण करवाया था राणा कुंभा ने अपनी पत्नी कुंभल देवी के नाम पर। तो यह दुर्ग जो है यह मेवाड़ के राज परिवारों का आश्रय स्थल रहा है, यानी कोई भी संकट हुआ है तो यहाँ पर शासक आकर रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए मेवाड़ के राज परिवारों का आश्रय स्थल कहा जाता है कुंभलगढ़ को। और निर्माण किसने करवाया? राणा कुंभा ने करवाया था। और इसके जो वास्तुकार हैं वो हैं एक गुजराती शिल्पी मंडन। तो अबुल फजल जो हैं इनकी विशेषता को देखकर क्या कहते हैं कुंभलगढ़ की, कि यह दुर्ग इतनी बुलंदी पर बना हुआ है, हालांकि ये क्या है, गिरी दुर्ग है, पर्वत दुर्ग है, तो यह इतनी बुलंदी पर बना हुआ है कि नीचे से ऊपर देखने पर सिर की पगड़ी गिर जाती है। ऐसे लगता है जैसे कि सिर पर पगड़ी रखी हुई है, ये इतनी अधिक ऊंचाई पर बना हुआ है। कौन सा दुर्ग? कुंभलगढ़ दुर्ग। और ये कैसा दुर्ग है? ये एक गिरी दुर्ग में आता है। मेवाड़ के राज परिवार का आश्रय स्थल कहा जाता है कुंभलगढ़। यहाँ पर कई राजा महाराजा आए थे और इन्होंने अपना आशियाना बनाया यहाँ पर संकट के समय। इस दुर्ग का शिल्पी है मंडन, याद रखिएगा।
कुंभलगढ़ दुर्ग 36 किलोमीटर लंबे परकोटे से घिरा हुआ है, यानी इसकी जो दीवार है वह 36 किलोमीटर लंबी है, जो कि भारत की महान दीवार कही जाती है। तो कुंभलगढ़ की दीवार जो है वो इतनी बड़ी दीवार है जो कि विश्व की दूसरी सबसे लंबी दीवार है। तो पहली कौन सी है? चीन की दीवार है, और दूसरी सबसे लंबी दीवार किसकी है? कुंभलगढ़ की, जो कि अंतर्राष्ट्रीय रिकॉर्ड में दर्ज है। कर्नल जेम्स टॉड ने कुंभलगढ़ की तुलना एट्सकन वास्तु से की है, और वो क्यों की है? क्योंकि इसकी जो सुरक्षा दीवार है वह इतनी चौड़ी है कि यहाँ से एक साथ जो है आठ नौ घुड़सवार जो है वो एक साथ जा सकते हैं। तो इसीलिए इसकी प्राचीर, इसके बुर्ज, इसके कंगूरे, इन सभी को देखकर जो कर्नल जेम्स टॉड हैं इन्होंने इसकी तुलना एट्सकन वास्तु से की है। कटारगढ़, जिसे कि मेवाड़ की आंख कहा जाता है, तो यहाँ पर कुंभलगढ़ में कटारगढ़ बना हुआ है कुंभलगढ़ के अंदर, ठीक है, जिसे कि मेवाड़ की आंख कहा जाता है। और यही कटारगढ़ जो है यही निवास स्थान है, व्यक्तिगत निवास स्थान राणा कुंभा का, जो कि ऊपरी छोर पर बना हुआ है। कुंभलगढ़ में ही राणा उदय सिंह जो थे इनका राज्य अभिषेक हुआ था और महाराणा प्रताप का जन्म जो है वह कुंभलगढ़ में हुआ था। इंपॉर्टेंट लाइन है, पूछा जा सकता है कि महाराणा प्रताप का जन्म किस दुर्ग में हुआ था, तो कुंभलगढ़ में हुआ था, या राणा उदय सिंह का राज्य अभिषेक कहाँ हुआ था, तो कुंभलगढ़ में हुआ था। और इसके अलावा इस दुर्ग में झालीबाग बावड़ी है, कुंभ स्वामी विष्णु मंदिर है, झाली रानी का मालिया है, मामा देव तालाब है, उड़ना राजकुमार जो हैं पृथ्वीराज राठौड़, तो इनकी बारह खंभों की छतरी यहाँ बनी हुई है। तो इस तरीके के स्मारक जो हैं कुंभलगढ़ दुर्ग में है, ठीक है। पन्ना धाय उदय सिंह को लेकर कुंभलगढ़ में आई थी। महाराणा कुंभा की हत्या उनके पुत्र जो उदय सिंह थे यानी उदा, इन्होंने मामा देव तालाब के पास की थी। तो यहाँ पर मामा देव तालाब आएगा, इसको आप थोड़ा सही कर लेना और नोट्स में मैं दोबारा से यहाँ पर सही करवा दूंगी, मामा देव तालाब के पास की थी, ठीक है। तो यही इंपॉर्टेंट लाइन जो है कुंभलगढ़ के बारे में थी। नेक्स्ट दुर्ग जो है वह है जालौर दुर्ग। तो यहाँ पर मैं केवल वही फैक्ट करवाऊंगी जो कि आपके एग्जाम में आए हुए हैं और आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन जो है वो पूछा जाएगा। तो जालौर दुर्ग जो कि सोनगिरी पहाड़ी पर स्थित है, सुकड़ी नदी के किनारे।
और इस जालौर दुर्ग का निर्माण करवाया था आठवीं सदी में प्रतिहार शासक नागभट प्रथम ने। और वहीं शिलालेखों में जालौर का नाम जबालीपुर मिलता है और इस किले का नाम सुवर्णगिरी मिलता है। याद रखिएगा कि जालौर का नाम जबालीपुर शिलालेखों में मिलता है और इस किले का नाम मिलता है सुवर्णगिरी। 1311 ईस्वी में कान्हड़ देव के समय अलाउद्दीन खिलजी ने इसका नाम बदलकर क्या रखा था? जलालाबाद रखा था। तो कान्हड़ देव जो कि जालौर के बहुत ही प्रतापी शासक रहे हैं और दिल्ली का जो समकालीन इसके शासक था अलाउद्दीन खिलजी था, वो जालौर पर आक्रमण करता है क्योंकि जो कान्हड़ देव थे इन्होंने इसकी सेना जो लौट रही थी गुजरात से, तो इस पर आक्रमण कर दिया था। और दूसरा कारण ये भी था कि कान्हड़ देव ने अपने बेटे वीरम देव का विवाह जो है अलाउद्दीन खिलजी की बेटी से करने से इनकार कर दिया था। तो इसी वजह से अलाउद्दीन खिलजी जो है यहाँ पर आक्रमण करता है। 1311 ईस्वी में यहाँ शाका होता है और इसी दौरान जो है जालोर के कान्हड़ देव और इनका बेटा दोनों ही यहाँ वीर गति को प्राप्त होते हैं। ठीक है, और इसका नाम जो है अलाउद्दीन खिलजी बदल कर रख देता है जालौर दुर्ग का जलालाबाद। परमार शासक भोज द्वारा निर्मित संस्कृत पाठशाला के स्थान पर तोपखाना मस्जिद किले के भीतर बनी हुई है। तो जो परमार शासक भोज थे इन्होंने यहाँ पर संस्कृत पाठशाला बनवाई थी, तो इसके स्थान पर अभी तोपखाना मस्जिद जो है इस किले के भीतर में बनी हुई है। और संत जो मलिक शाह हैं इनकी दरगाह जो है वह कहाँ पर है? जालोर दुर्ग में है। रणथंभौर दुर्ग, तो देखिए इन सभी के बारे में जो भी जब हमने राजपूत शासनकाल पढ़ा था तो वहां पर ही मैंने आप लोगों को डिटेल में बहुत अच्छे से समझा दिया था। तो अब आपको ये जानना है कि ये दुर्ग जो हैं, एक तो गिरी दुर्ग हैं, बहुत अधिक ऊंचाई पर यानी पर्वतों पर बने हुए हैं। इस दुर्ग का निर्माण किसने करवाया, ये दुर्ग कहाँ स्थित हैं और इस दुर्ग के अंदर और क्या-क्या विशेषताएं हैं, ये आपको यहाँ पर जानना है और यही आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो रणथंभौर दुर्ग कहाँ है? सवाई माधोपुर जिले में है। तो आठवीं शताब्दी में अजमेर के चौहान शासकों ने इसका निर्माण करवाया था और कहते हैं कि इसका निर्माण जो है वो रणथंभौर देव ने नौ सौ चौरानवे ईस्वी में करवाया था और यह थंबोर पहाड़ी पर स्थित है रणथंभौर दुर्ग। तो यहाँ पर सबसे प्रथम शाखा होता है रणथंभौर दुर्ग का शाखा 1301 ईस्वी में, जब इस समय शासक यहाँ हमीर देव चौहान थे और अलाउद्दीन खिलजी जो है यहाँ पर युद्ध करता है, आक्रमण करता है।
और यहाँ पर 1301 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा हमीर देव चौहान पर आक्रमण किया जाता है और इस रणथंभौर दुर्ग जो है यहाँ पर अधिकार हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी का। और हमीर देव चौहान जो है यहाँ पर वीर गति को प्राप्त होते हैं, केसरिया करते हैं। इनकी पत्नी जो थी रंगा देवी और इनकी बेटी थी पदमला, तो वह पदम तालाब में कूद कर करती हैं जौहर, ठीक है। तो इस वजह से राजस्थान का सबसे पहला जो शाखा है यही कहा जाता है 1301 ईस्वी का रणथंभौर का शाखा, जो कि हमीर देव चौहान के समय हुआ था। और इस दुर्ग की विशेषता ये है कि ये एक गिरी दुर्ग होने के साथ साथ एक वन दुर्ग भी है। इसके चारों तरफ जो है कटीली झाड़ियां और बीहड़ जो है यहाँ पर नजर आता है, ठीक है। तो इसीलिए ये रणथंभौर दुर्ग जो है यह एक पहाड़ी दुर्ग भी है और वन दुर्ग भी है। इस दुर्ग परिसर में देखिए क्या-क्या बना हुआ है। हमीर महल है, रानी महल है, हमीर की कचहरी है, सुपारी महल है और यहाँ पर 32 खंभों की छतरी बनी हुई है। जोगी महल है और ये 32 खंभों की छतरी जो है हमीर देव चौहान ने अपने पिता के 32 वर्ष शासन काल के उपलक्ष्य में बनवाई थी। इसके अलावा यहाँ पर जोगी महल है, पीर सदरुद्दीन की दरगाह यहाँ पर है, गणेश मंदिर भी स्थित है और न्याय की छतरी बनी हुई है और पदमला तालाब भी है जो कि हमीर देव चौहान की पुत्री के नाम से ही बना हुआ है पदमला तालाब। और इसी में कूदकर उनकी पत्नी रंगा देवी और पदमला जो बेटी थी इन्होंने जौहर किया था। अबुल फजल इस दुर्ग को देखकर कहते हैं कि अन्य सभी दुर्ग नंगे जबकि यह दुर्ग बख्तर बंद। तो ये कथन अबुल फजल ने क्यों कहे थे? क्योंकि इस दुर्ग की एक विशेषता है। मैंने बताया आपको कि ये दुर्ग जो है वह पहाड़ी पर भी बना हुआ है, यानी ये एक गिरी दुर्ग भी है और यह चारों तरफ वन से घिरा हुआ है। इसके अलावा इसके चारों तरफ जो है वो क्या है? पहाड़ी है और ऐसे छोटे-छोटे दुर्ग भी हैं, ठीक है। तो ये दुर्ग जो है बहुत अधिक ऊंचाई पर बना हुआ है और इसके चारों तरफ ऐसे छोटे-छोटे दुर्ग जो हैं जिनको आसानी से देखा जा सकता है और वनों के द्वारा ये ढका होने के कारण इसे हम इतनी आसानी से नहीं देख सकते हैं। तो इसी वजह से अबुल फजल ने इस दुर्ग की विशेषता के बारे में ये बताया है कि यह दुर्ग जो है कैसा है, बख्तरबंद है, यानी कि यह ढका हुआ है, ठीक है, जिसको हम आसानी से नहीं देख सकते हैं और बाकी दुर्गों को आसानी से देखा जा सकता है जो कि इसके चारों तरफ है।
नेक्स्ट है मेहरानगढ़। मेहरानगढ़ दुर्ग, जिसका अन्य नाम मयूर ध्वजगढ़ भी है और गढ़ चिंतामणि भी है। इसकी आकृति जो है वह कैसी है? मयूर आकृति है, यानी कि मोर की आकृति जैसे ये दिखाई देता है मेहरानगढ़। तो इसी वजह से इसका नाम जो है मयूर ध्वजगढ़ भी है और गढ़ चिंतामणि भी है। यह जोधपुर में स्थित है चिड़िया टूक पहाड़ी पर। और इसका निर्माण किसने करवाया था? तो इसका निर्माण जोधपुर के महाराजा राव जोधा ने करवाया था चौदह सौ उनसठ ईस्वी में, ठीक है। लाल बलुआ पत्थर से ये बना हुआ है और इसके अलावा यहाँ पर राजा राम मेघवाल की बलि भी दी गई थी। रूडयार्ड किपलिंग क्या कहते हैं कि इस किले का निर्माण देवताओं और परियों ने किया है, यानी ये जो गढ़ है इतना खूबसूरत है कि सामान्य इंसान ने इसका निर्माण नहीं किया होगा, इसको देखने से ऐसा प्रतीत होता है। तो इसका निर्माण किसने किया है? देवताओं ने और परियों ने किया है। तो ये कथन याद रखिएगा किसके हैं? रूडयार्ड किपलिंग के हैं, जो कि पूछा गया है और आगे भी पूछा जा सकता है। इस महल में सूर सिंह ने मोती महल, अभय सिंह ने फूल महल और अजीत सिंह ने फतेह महल बनवाया। ठीक है, याद रखिएगा, सूर सिंह ने मोती महल, अभय सिंह ने फूल महल और अजीत सिंह ने यहाँ फतेह महल बनवाया था। चामुंडा माता और नागणेची माता का मंदिर भी इस दुर्ग के परिसर में है। धन्ना और भीवा की छतरियाँ भी हैं, कीरत सोड़ा की छतरी भी यहाँ पर है। और इस दुर्ग में देखिए कुछ तोपें हैं, किलकिला, शंभू बाण, गजनी खान, जमजमा, कड़क बिजली, नुसरत, गुब्बार, धूण गाड़ी, बिच्छू बाण, मीर बख्श, रहस्य कला तथा गजक तोपें हैं। तो इन सभी के नाम जो है वो आप याद रखिएगा और आपको याद रह भी जाएँगे क्योंकि बहुत ही खतरनाक नाम भी हैं जो लंबी दूरी तक दुश्मनों को मार सकें। तो इस दुर्ग में काफी जो है वो तोपें हैं, ऐसी खतरनाक नामों की तोपें हैं। तो सोचिए इसकी मुख्य विशेषता क्या है कि यह लंबी दूरी तक दुश्मनों को मार सकती है। महाराजा मान सिंह द्वारा स्थापित पुस्तक प्रकाश नामक पुस्तकालय आज भी इस दुर्ग में कार्यरत है। तो आज भी इस दुर्ग में लाइब्रेरी है और जो कि महाराजा मान सिंह द्वारा स्थापित की गई थी। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट दुर्ग जो है, अभी हम ये सभी गिरी दुर्ग के बारे में ही पढ़ रहे हैं जो कि पहाड़ियों पर बने हैं। शिवाना का किला, शिवाना का किला बाड़मेर में है, हल्देश्वर पहाड़ी पर, और इसका निर्माण नौ सौ चौवन ईस्वी में परमार वंशीय वीर नारायण ने करवाया था। याद रखिएगा, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, शिवाना का किला जो है किसके द्वारा निर्मित है? वीर नारायण के द्वारा। और जिस तरीके से हमने देखा था।
कि कुंभलगढ़ जो है वह मारवाड़ और मेवाड़ की जो सीमा पर है और जो कि कहा जाता है कि मेवाड़ के राज परिवार की शरण स्थली, वहीं पर सिवाना का किला जो है वह मारवाड़ की शरण स्थली कहा जाता है। और यहाँ पर राठौड़ जो शासक थे वो यहाँ पर आकर अपना डेरा डालते थे जब भी इन्हें संकट महसूस होता था। इस किले को जालोर की कुंजी भी कहा जाता है, क्योंकि यदि जालोर को जीतना है, जालोर दुर्ग पर यदि आक्रमण करने की कोई सोचता है दुश्मन, तो उसे सबसे पहले सिवाना दुर्ग को जीतना होगा। इस दुर्ग को पार करने के बाद ही जालोर दुर्ग तक पहुँचा जा सकता है, तो इसीलिए इसे जालोर की कुंजी या जालोर की चाबी कहा जाता है। सिवाना दुर्ग में दो साके हुए थे। 1308 ईस्वी में अलाउद्दीन का आक्रमण होता है। यहाँ पर शासक थे कान्हड़ देव और इनके भतीजे शीतल देव जो हैं वो वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं सिवाना दुर्ग में। और अलाउद्दीन ने सिवाना दुर्ग का नाम बदलकर खैराबाद रख दिया था। और इसी के बाद जब सिवाना दुर्ग जीत जाता है अलाउद्दीन, और उसके बाद ही वह जालोर दुर्ग को विजित करता है। और अकबर के समय में भी यहाँ पर सिवाना दुर्ग में आक्रमण होता है। तो सिवाना दुर्ग के बारे में याद रखिएगा कि यहाँ पर एक बार आक्रमण अलाउद्दीन खिलजी करता है और दूसरी बार आक्रमण करता है अकबर। वहीं पर गिरी और सुमेल का युद्ध जब होता है तो उस समय शेरशाह सूरी की सेना का पीछा किए जाने पर राव मालदेव जो है यहाँ पर शरण लेते हैं। ये मारवाड़ की शरण स्थली कहा जाता है। और इस युद्ध में 1544 में जब दिल्ली के शेरशाह सूरी जब यहाँ आक्रमण करते हैं तो यहाँ मारवाड़ के राव मालदेव होते हैं और इनके सेनापति होते हैं जैता कूपा। ठीक है, तो शेरशाह सूरी जो है इनके साथ कल्याणमल भी होते हैं जो कि राव जैसी के बेटे थे। तो ये सभी मिलकर जो है राव मालदेव पर हमला करते हैं, लेकिन मालदेव जो है इनके सामने ये नहीं टिक पाते हैं। तो ये क्या करता है, षड्यंत्र करता है और इसी वजह से जो शेरशाह सूरी जो है इस युद्ध को जीत जाता है और आखिर में ये कहता हुआ भी जाता है कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता, यानी अगर ये षड्यंत्र नहीं करता तो ये नहीं जीत पाता। तो यहाँ मालदेव जो हैं इस दुर्ग में शरण लेते हैं। ठीक है, चंद्रसेन ने मुगलों के विरुद्ध संघर्ष किया था, तब चंद्रसेन ने भी सिवाना दुर्ग को केंद्र बनाया था। तो मारवाड़ के ऐसे शासक जिन्होंने दुर्ग जो थे, वन जो थे, बीहड़ जो थे, इनको ही अपना केंद्र स्थल बनाया था, यहीं से ही आक्रमण करते थे। तो चंद्रसेन ने जब मुगलों के विरुद्ध संघर्ष किया था, सिवाना दुर्ग जो है इसको केंद्र बनाया था।
जय नारायण व्यास को भी यहाँ पर बंदी बनाकर रखा गया था। जय नारायण व्यास जो कि राजस्थान के दो बार मुख्यमंत्री भी रहे हैं, तो इनको भी इसी दुर्ग में बंदी बनाकर रखा गया था। फिर देखिए आमेर दुर्ग। आमेर दुर्ग कहाँ है? जयपुर में है। आमेर दुर्ग का निर्माण मान सिंह प्रथम ने पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में किया था। याद रखिएगा, निर्माण किसने किया? राजा मान सिंह ने किया था आमेर दुर्ग का। और मिर्जा राजा जय सिंह ने यहाँ गणेश पोल का निर्माण करवाया था। और ये जो आमेर दुर्ग है, इसे यूनेस्को ने 2013 में विश्व धरोहर सूची में शामिल किया था। इस दुर्ग के परिसर में शीश महल, शीला माता मंदिर, जगत शिरोमणि मंदिर, जो कि रानी कंकावती ने अपने बेटे जगत सिंह की याद में बनवाया था। केसर क्यारी है, मावठा जलाशय है, दीवाने आम, दीवाने खास, मावठा जलाशय और दिलाराम का बाग यहाँ पर है इस दुर्ग में। ठीक है, तो आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट दुर्ग के बारे में पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.